हाई फ्रेंड्स आज हम यहां पर हैं हमारी एक साइट पर जहां पर हमने प्यू फ्लोरिंग किया है पॉलियू रथीन फ्लोरिंग और आप देख सकते हैं मेरे पिछे में यह ब्लू कलर की बहुत ही सुन्दर देख रही है यह फ्लोरिंग प्यू फ्लोरिंग और जिस साइट पर हम खड़े हैं वो एक गौर्वर्मेंट गौठान है जहां पर ये एक food processing unit है जहां पर ये लोग कुछ चिक्की की manufacturing करने वाले हैं और ये एक AC room है इनका office है जहां पर इन्होंने ये PU flooring करवाया है और ये PU flooring जो है ये system हमने दिया है ये 5 mm का system है ये PU flooring जो हमने यहां पर किया है और ये stain blue color में किया है हमने यहां पर आप देख सकते हैं ये बहुत ही सुन्दर लग रहा है और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये floor PU flooring करने के पहले कैसा नजर आता था ये इस तरफ आप देख सकते हैं ये वो floor है जो पहले इसमें ये quota stone किया हुआ और quota stone जब इसमें किया गया था तो इसके quota stone के जो joints थे वो प्रॉपर लेवल नहीं किये हुए थे इसलिए हमें यहां पर 5 mm का PU system देना पड़ गया और हमने यहां पर 5 mm thickness में PU flooring की है आप देख सकते हैं और स्टीन ब्लू कलर में ये बहुत ही कुप्सवर लग रहा है बहुत ही सुन्दर लग रहा है कि देखे ये बहुत ही स्ट्रॉंग है और इसमें एस्थेटिक्स भी मैंटेन होते हैं और इसको अब पार्ड़ को और इसमें अब जहाएग और इसमें और इसमें और इसमें भास तोर पहुत तो फोट प्रोससिंग उनिट में इसे में जिसे की इसमें इसमें फंगस या फिर वाइरस या फंगस जर्मिनेट होने के चांस हो गए है लेगन प्यू फ्लोरिंग या एपॉक्सी फ्लोरिंग में जैसे कि आप देख सकते कि यहां पे कोई जॉइंट नहीं है यह एक जॉइंट-less system होता है और जिसकी वज़े से इसमें कोई भी फंगस या वाइरस डेवलप नहीं होता है और ICMR के गाइडलाइन के एकॉडिन टो गाइडलाइन सब्सक्राइब करवाना चाहिए इसके बहुत सारे बेनेफिट्स हैं यह बहुत ही डूरेबल होता है और यह स्कैच रेजिस्टेंट होता है केमिकल रिजिस्टेंट होता है इजी टू क्लीन होता है और इट हैस लॉट्स ओफ एड्वांटेजेज ओवर दे कन्वेंशनल फ्लोरिंग्स लाइक टाइल्स और कॉंक्रीट फ्लोर और टाइल्स के मकाबले यह बहुत ही जाधा इसके बेनेफिट्स काफी जाधा होते हैं अगर आपको किसी भी तरह का सवाल है अपोक्सी फ्लोरिंग को या प्यू फ्लोरिंग को लेकर के तो आप मुझ से डिरेक्ट कर सकते हैं और आपको मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा and feel free to call me friends because I have around 13 years of experience in this field and I would be happy to talk with you मुझे खुशी होगी आपके किसी भी problem को अगर मैं solve कर पाया Thank you